हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर एल सी यादव, सहायक आचार्य, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana. पिछले वीडियो में हमने देखा भारत शासन अधिनियम 1909 और आज हम भारत शासन अधिनियम 1919 के बारे में बात करेंगे। भारत शासन अधिनियम 1919 का दूसरा नाम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम 1919 है। इसका मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम 1919 नाम इसलिए पड़ा क्योंकि उस समय भारत सचिव मॉन्टेग्यू हुआ करते थे और वाइसराय चेम्सफोर्ड। ठीक उसी प्रकार जैसे 1909 के अधिनियम में पारित हुआ, उस समय भारत सचिव मार्ले थे और वाइसराय मिंटो, इसलिए उसका भी दूसरा नाम मार्ले मिंटो अधिनियम था। तो चलिए आज देखते हैं मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम की कुछ मुख्य मुख्य बातें। कोई भी अधिनियम पारित होने से पहले कुछ या तो अंग्रेज़ों की मजबूरियां हुई होगी या उनका कोई स्वार्थ रहा होगा या फिर राष्ट्रवादियों का कोई दबाव रहा होगा। ठीक उसी प्रकार आज हम देखते हैं कि 1919 के अधिनियम की पीछे का बैकग्राउंड क्या था, 1900 अधिनियम की पृष्ठभूमि क्या थी। तो जो 1909 का अधिनियम आया उसके बाद में हम ऐतिहासिक दृष्टिकोण से देखते हैं तो 1919, 1909 से लेकर 1919 के बीच जो भी गतिविधियां हुई उनको हम 1919 के अधिनियम की पृष्ठभूमि मान सकते हैं। तो 1909 का अधिनियम आया, उससे राष्ट्रवादी कभी भी असंतुष्ट, कभी भी संतुष्ट नहीं हुए, असंतुष्ट ही रहे, क्योंकि राष्ट्रवादियों की मांग उत्तरदायी शासन की थी और जो भी उसमें प्रस्ताव लाए वो अंग्रेज़ों का हमेशा यही रहा कि कैसे जैसे हमारा यहाँ पर रा-, आ, हमारी सत्ता बनी रहे, इसलिए राष्ट्रवादी शुरू से ही अंग्रेज़ों से असंतुष्ट रहे। दूसरा इसका पृष्ठभूमि में हम देखें तो 1914 में जब प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था तो ब्रिटिश सरकार भारत से मदद चा-, चाहती थी, लेकिन भारतीय जो राष्ट्रवादी थे वो इसी शर्त पर मदद करना चाहते थे कि अगर युद्ध समाप्ति के बाद हमें आज़ादी मिल जाए, हमें डोमिनियन स्टेट का दर्जा दे दिया जाए तो हम आपकी सहायता करेंगे, अन्यथा नहीं। तो इस दौरान ब्रिटिश सरकार ने भारत में उत्तरदायी शासन की स्थापना का वादा किया था, स्थापना का वादा किया था। साथ ही बाल गंगाधर तिलक, एनी बेसेंट, इनके द्वारा होम रूल आंदोलन 1915-16 के मध्य चला गया था। 15-16 में होम रूल आंदोलन जो मद्रास, मुंबई, इस, इस क्षेत्र में बहुत ही अपनी गति पकड़ चुका था। तो ये एक तरह से ब्रिटिश सरकार पर दबाव का काम कर रहा था।
1907 में जब कांग्रेस और 1906 में जब मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी, उसके बाद में मुस्लिम पृथक निर्वाचन पैक्ट के माध्यम से अलग हो चुके थे, लेकिन 1916 में लखनऊ पैक्ट में कांग्रेस और मुस्लिम लीग वापस बाल गंगाधर तिलक और जिन्ना साहब की दोनों के पैक्ट की वजह से एक जगह आ गई थी और एक 1918 में कमेटी भी बनी थी, उसने भी अधिनियम की बात की। इस संपूर्ण पृष्ठभूमि के बीच 1900 अधिनियम पारित हुआ। तो 1900 अधिनियम, तो आइए अब हम देखते हैं कि 1900 अधिनियम की मुख्य मुख्य बातें क्या हैं, इसकी क्या क्या विशेषताएं हैं। तो 1919 के अधिनियम की मुख्य मुख्य विशेषताएं देखिए, चाहे वो सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट हो, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स एक्ट हो, अठारह सौ बानवे का हो, चाहे 1909 का हो, हम किसी भी अधिनियम की विशेषताएं देखने के लिए उसको चार भागों में डिवाइड करेंगे तो अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा कि ब्रिटेन में जो परिवर्तन हुए वो क्या थे, केंद्रीय स्तर पर परिवर्तन क्या हुए, प्रांतीय स्तर पर क्या परिवर्तन हुए और अन्य क्या परिवर्तन हुए। ये इनकी विशेषताओं को हम चार भागों में बांटकर आराम से समझ सकते हैं। तो आपको पता है भारत, ब्रिटेन में भारत परिषद की स्थापना हो चुकी थी, उसमें पंद्रह सदस्य होते थे और एक भारत सचिव होता था। तो उसमें 1919 का अधिनियम आया तो उसमें व्यवस्था की गई कि भारत परिषद में तीन भारतीयों को शामिल किया जाएगा। भारत परिषद में कितने सदस्यों को शामिल किया गया? तीन सदस्यों को उसमें शामिल किया गया। भारत परिषद में तीन सदस्यों को शामिल किया गया और एक नए पद का सृजन किया गया, भारत उच्चायुक्त नामक नए पद का सृजन किया गया और भारत सचिव से कुछ अधिकारों को लेकर उच्चायुक्त को दे दिया गया, जैसे भारतीय छात्रों के हितों के बारे में, व्यावसायिक व्यवसाय के हितों के बारे में, ये संपूर्ण अधिकार उच्चायुक्त को दे दिए गए। ये ब्रिटेन में परिवर्तन किए गए। अब देखते हैं कि केंद्रीय स्तर पर क्या परिवर्तन हुए। केंद्रीय स्तर पर जो वाइसराय कार्यकारिणी परिषद होती थी, इसमें छह सदस्यों में से तीन भारतीयों को शामिल किया गया। पहले आपने देखा था कि 1909 के अधिनियम में पहली बार एक भारतीय सदस्य को शामिल किया गया था, एस पी सिन्हा साहब को, लेकिन अब 1919 के अधिनियम में तीन भारतीयों को शामिल कर लिया गया और कार्य कमांडर इन चीफ का पद होता था वो सुरक्षित पद था, वाइसराय की कार्यकारिणी वाइसराय के द्वारा नियुक्त किया जाता था, बल्कि इन तीन सदस्य जो भारतीय हुआ करते थे।
इसके अलावा दूसरा परिवर्तन किया गया केंद्रीय स्तर पर कि केंद्र में द्विसदनीय विधानमंडल का प्रावधान किया गया। जैसे कि अभी हम देख सकते हैं इसको लोकसभा और राज्यसभा के रूप में, उसी प्रकार वहाँ उस समय भी द्विसदनीय विधानमंडल का प्रावधान किया गया और उसका नाम दिया गया काउंसिल ऑफ स्टेट और सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली। इसके अलावा अन्य केंद्रीय स्तर पर परिवर्तन किया गया कि सदस्यों के अधिकारों में वृद्धि कर दी गई। सदस्यों के अधिकारों में वृद्धि कर दी गई। 1909 के अधिनियम ने हम, में हमने देखा था कि उस समय अनुपूरक प्रश्न पूछने का और बजट पर चर्चा करने का अधिकार दे दिया गया था। इसका थोड़ा सा विस्तार किया गया और अब भारतीय सदस्य अल्प सूचना प्रश्न भी पूछ सकते थे और स्थगन प्रस्ताव ला सकते थे, कार्य को रोक सकते थे, काम रोको प्रस्ताव ला सकते थे, कार्य स्थगन प्रस्ताव ला सकते थे। केंद्रीय स्तर पर एक और परिवर्तन लाया गया कि केंद्र और प्रांतों के बीच विषयों का विभाजन कर दिया गया। महत्वपूर्ण विषय केंद्र में रखे गए और कुछ विषय प्रांतों को दे दिए गए, जिस पर प्रांतीय विधानमंडल अपने कानून बना सकते थे। इसके अगली विशेषता इसकी है कि केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन का प्रावधान किया गया और केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन हुआ 1926 में और पहली बार आईसीएस परीक्षा भारत में करवाने का प्रावधान लाया गया। नेक्स्ट विशेषता इसकी यह है कि पृथक निर्वाचन का दायरा बढ़ाया गया। आपने देखा था कि 1909 के अधिनियम में पहली बार सांप्रदायिकता को बढ़ावा देकर मुस्लिमों के लिए अलग से व्यवस्था की गई थी, जो अब बढ़कर यूरोपियन, सिख, भारतीय, आंग्ल भारतीय है, इनके लिए निर्वाचन का दायरा, पृथक निर्वाचन का दायरा बढ़ा दिया गया और लोगों के मताधिकार का मताधिकार का भी अधिकार दिया गया, जिसमें संपत्ति, कर, शिक्षा के आधार पर सीमित संख्या में ही लोगों को मताधिकार दिया गया। अब हम देखते हैं कि प्रांतीय स्तर पर क्या परिवर्तन किए गए। प्रांतीय स्तर पर द्वैत शासन की शुरुआत की गई। ये 1919 के अधिनियम की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है कि उस समय प्रांतों में द्वैत शासन लाया गया। आपने देखा कि केंद्रीय स्तर पर कुछ विषय राज्यों को दे दिए गए थे और जो राज्यों को विषय दिए गए उनको द्वैत शासन की शुरुआत हुई। द्वैत शासन के बारे में हम डिटेल से देखते हैं कि द्वैत शासन है क्या। जो विषय राज्यों को दिए गए थे उनको दो भागों में बांट दिया गया, कुछ आरक्षित विषय और एक था आरक्षित विषय और दूसरा कौन सा था, हस्तांतरित विषय। आरक्षित विषय गवर्नर और मनोनीत मंत्रियों के अधीन होते थे। गवर्नर और मनोनीत मंत्री जो गवर्निंग गवर्नर के द्वारा ही नियुक्त किए जाते थे उनके अधीन ही विषय होते थे, जैसे वित्त, गृह, भू राजस्व, इससे संबंधित विषय इसमें आते थे। हस्तांतरित विषय निर्वाचित मंत्रियों के अधीन, जो विधान परिषद होती है उसमें निर्वाचित होकर आते थे, उन व्यक्तियों के लिए जो विषय होते थे वो निर्वाचित विषय, जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य, इनसे इनको देखकर हमें लगता था कि लाइबिलिटी पूरी तरह से, यानी जिम्मेदारी पूरी तरह से हस्तांतरित विषयों में थी, यानी जो मंत्री या निर्वाचित होकर जाते थे, कार्य करने की जिम्मेदारी की शिक्षा को बढ़ावा देना, स्वास्थ्य को करना, ये जिम्मेदारी किस किसकी थी? निर्वाचित मंत्रियों की। जबकि वित्त, गृह व्यवस्था, भू राजस्व जैसे इम्पोर्टेंट विषय जिससे सरकार की आय होती थी, वो रिजर्व रखे गए गवर्नर के लिए। इस प्रकार इसमें ये दोहरी व्यवस्था देखने को मिली, हालांकि ये लागू नहीं हो पाई। ये इसकी मुख्य मुख्य विशेषताएं थी। ये इसके साथ ही इस अधिनियम में एक प्रावधान किया गया कि एक वैधानिक आयोग का गठन का प्रावधान हुआ कि वो दस वर्ष बाद जांच करके रिपोर्ट देगा कि उत्तरदायी शासन कहाँ तक सफल हुआ। हालांकि ये दस वर्ष बाद के बजाय आठ वर्ष पर ही साइमन कमीशन के रूप में आया, जिसका काफ़ी विरोध हुआ। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।